Assalamu alaikum everyone, welcome to VocabGram Daily Vocabulary Word is Sane. It was a request by Muhammad Gulfam and Muhammad Gulfam, here's your lesson. Uh, sane is an adjective and it has two meaning. Actually, uh, Mohammad Gulfam ने मेरे से सेनर का मतलब पूछा था। अब मसला ये है कि सेनर आपको तब तक समझ नहीं आएगा जब तक आपको सेन वर्ड समझ में नहीं आएगा। इसलिए कि लेसन मैंने सेन पे बनाया है, लेकिन इसी में मैं आपको सेनर भी बताऊंगी और एक आप बहुत कॉमन वर्ड जो है वो सुनते हैं इनसेन, उसका भी मतलब बताऊंगी। ठीक है, इनसेन जो है ना वो सेन का ऑपोजिट है, ये दोनों वर्ड्स एक दूसरे के ऑपोजिट हैं। अब इसके दो मतलब है सेन के। आप सेन के मतलब को समझेंगे तो फिर आप सेनर को समझेंगे और इनसेन को समझेंगे। देखिए दो मतलब है सेन के। पहला तो ये कि someone who is able to think and behave sensibly and reasonably. Second है a sensible action और decision. ठीक है, दोनों सेंसेस में यूज होता है, मिलते जुलते मीनिंग है, कोई फर्क नहीं है इसमें। देखिए अगर आप किसी इंसान को सेन कह रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप उन उस इंसान को कह रहे हैं कि वो मेंटली बिल्कुल हेल्दी इंसान है, दिमागी तौर पे, और वो बहुत ही सेंसिबल तरीके से, एक अच्छे तरीके से, एक मैच्योर तरीके से, जिस तरह से हम एक्सपेक्ट करते हैं उस तरह से वो बिहेव करता है और बड़े रीजनेबल तरीके से किसी भी सिचुएशन में बिहेव करता है, तो वो सेन इंसान है। और जो हम एक्शन या decision की जो सेकंड मीनिंग में बात करें कि कोई ऐसा एक्शन लिया जाए या कोई ऐसा फैसला किया जाए जो कि बहुत ही सेंसिबल फैसला हो सिचुएशन के हिसाब से, वो सिचुएशन में अगर बड़ा ही अच्छा फैसला लिया गया है, बड़ा सेंसिबल और समझदार, बड़ा सोच समझ के फैसला लिया गया, तो ऐसे फैसले को या ऐसे एक्शन को आप एक सेन decision या सेन एक्शन कहेंगे और इस उस इंसान को भी बड़ा सेन कहेंगे कि जो इस तरह के सिचुएशंस में बहुत ही सेंसिबल तरीके से, बहुत ही समझदार तरीके से जो है वो बिहेव करे, तो वो एक सेन इंसान है। आपने बहुत ही कॉमन, मैं इंसेन को समझाती हूँ, आपने बहुत कॉमनली सुना होगा are you insane, जब कोई इंसान बहुत ही आ, गलत किस तरीके से बिहेव करे, कुछ गलत कर दे या कुछ इस तरह से बिहेव करे कि जो बिहेवियर हम जिसको अच्छा नहीं समझते हैं, वो बिहेवियर बहुत फजूल किस्म का हो, बुरा बिहेवियर हो, तो आप कहेंगे कि are you insane, कि क्या तुम अप, या are you out of your mind. इसका मतलब क्या होता है कि क्या तुम तुम दिमागी तौर पे पागल हो गए हो क्या, या तुम्हारा दिमाग जो है वो इस वक्त तक काम नहीं कर रहा है क्या, ये आउट ऑफ माइंड हो गए हो क्या। तो इंसेन का मतलब होता है कि वो इंसान जो कि जो जिस जो अच्छे तरीके से, सही तरीके से बिहेव ना करे किसी सिचुएशन में। आप देखिएगा, अब आपको मैं समझाती हूँ इस तरह से सेन और इंसेन को, कि एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें एक इंसान को गुस्सा आ गया, ठीक है, किसी भी वजह से वो प्रोवोक हो गया, उसका गुस्सा आ गया, अगर वो ऊंची ऊंची चीखना चिल्लाना शुरू कर दे, अब्यूसिव लैंग्वेज शुरू कर दे या चीज़ें पकड़ के पटकना शुरू कर दे, तो ये इंसेन बिहेवियर है, एक पागल बिहेवियर है। ठीक है, इसको आप कहेंगे ऐसे इंसान को कि वो इंसेन है, कि किस तरह से अजीब तरीके से बिहेव कर रहा है। लेकिन सेम सिचुएशन में अगर एक इंसान अपने आप को काम रखे, कूल रखे, एकदम से फ्लेयर अप ना हो, गुस्सा ना करे, गुस्सा ना दिखाए, काम रखे, खुद को कूल रखे और बहुत सोच समझ के उस सिचुएशन में दूसरे इंसान को रिप्लाई करे जो उसको गुस्सा दिला रहा है, तो इस इंसान को आप एक सेन इंसान कहेंगे, एक समझदार सेंसिबल इंसान कहेंगे जिसने बहुत सोच समझ के उस सिचुएशन में बिहेव किया है। ठीक है, अब सेन और इनसेन तो आपको समझ में आ गया। अच्छा, ये सेन और इनसेन जो है ना, ये मेडिकल टर्म्स में भी यूज़ होता है। कुछ लोग देख, ये तो बिहेवियर में मैंने अभी आपको समझाया ना कि हम कॉमन जो डेली लाइफ में इस तरह जो जो जिस इस वर्ड को जिस सेंस में यूज़ करते हैं, लेकिन मेडिकली भी यूज़ होता है। जैसे जो वाकई में लोग जो दिमागी तौर पे पागल होते हैं उनको डॉक्टर्स जो है वो एक वो सर्टिफिकेट, मतलब डॉक्टर उनको कहते हैं, डायग्नोज करते हैं कि ये इंसेन है, मतलब ये मेडिकल मेडिकली जो है ना ये मेंटली इल है, इनका दिमाग जो है वो ठीक नहीं है, ये अपने होशो हवास में नहीं होते हैं ये लोग। ठीक है, तो उनको इंसेन कहा जाता है। या किसी को डॉक्टर कहे कि नहीं नहीं ये बिल्कुल सेन इंसान है, मतलब कि ये मेंटली बिल्कुल हेल्दी इंसान है, इसके इसके साथ किसी किस्म का कोई मेंटल प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, अब है जो सेनर मेरे से पूछा था, सेनर जो है वो आप उसको समझें जब कंपैरिजन होता है, जैसे एक इंसान कहे मैं सेन हूँ और दूसरा कहे मैं सेनर हूँ, मतलब कि एक इंसान जिसने पहले ने कहा कि मैं सेन हूँ, मतलब मैं बहुत सेंसिबल इंसान हूँ, मैं बहुत समझदार इंसान हूँ, दूसरा इंसान कहता है मैं सेनर हूँ, मतलब कि मैं तुमसे ज़्यादा समझदार हूँ। ठीक है, जब हम कंपैरिजन करते हैं, जिसको हम कंपैरेटिव कहते हैं ना, फिर सेनेस्ट हो जाएगा इसका सुपरलेटिव डिग्री जो होती है। ठीक है, एक कंपैरेटिव डिग्री होती है, एक सुपरलेटिव डिग्री होती है, sane, saner and sanest. I hope कि आपको सेन का मतलब समझ में आ गया। Let's see some examples. Our first example is sane people don't behave the way you behaved. देखिए, किसी ने अगर बहुत मिसबिहेव किया है, बहुत अजीब से बिहेव किया है, तो आप उसको कह सकते हैं कि जो समझदार लोग होते हैं, जो रीजनेबल लोग होते हैं, वो इस तरह से बिहेव नहीं करते हैं जिस तरह से तुमने बिहेव किया है। ठीक है, Our second example is doctor says he was completely sane at the time of the crime. ठीक है, कुछ लोग क्या होता है कि कोई क्राइम करते हैं ना, तो वो ये प्ली लेते हैं कि आ, ये जो था ना मेंटली ठीक नहीं था, इस वजह से इसने ये क्राइम कर दिया। तो फिर जाहिर उसका मेडिकल टेस्ट होता है, तो उसमें doctor says he was completely sane, मतलब कि वो कंप्लीटली मेंटली हेल्दी इंसान है जब उसने क्राइम किया उस वक्त वो कंप्लीटली अपने जो मेंटली था वो एक हेल्दी इंसान था, वो किसी किस्म की उसको कोई मेंटली प्रॉब्लम नहीं थी जब उसने ये क्राइम किया। ठीक है, A third example is you guys should resolve your issues in a sane way. ठीक है ना, कि कुछ दो लोग हैं उनके दरमियान में कोई इशू है और वो आपस में लड़ रहे हैं, तो उस वक्त आप ये बात बोल सकते हैं कि तुम दोनों को आपस में जो ये इशू है जो भी तुम दोनों के बीच में है, इसको सेम तरीके से जो है, मतलब कि एक समझदार तरीके से बैठ के बातचीत से, एक जिसमें एक मेच्योर इंसान जिस तरह से बिहेव करता है उस तरीके से तुम लोग अपने जो भी इश्यूज, तुम लोग के जो भी प्रॉब्लम्स है उनको सॉल्व करो, बजाय इसके कि तुम जो लड़ रहे हो और एक दूसरे के ऊपर इस तरह से कीचड़ उछाल रहे हो, इसकी बजाय एक सेम तरीके से अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व करो। Okay friends, lesson has come to the end. I hope this lesson was useful for you. If you like this lesson, kindly subscribe to my channel, share this video. I'll see you next lesson. Allah Hafiz.